एक तरफ मुगलों की आंधी, दूसरी तरफ मुट्ठी भर मराठा।
दोस्तों, अगर आप महाराष्ट्र से संबंध नहीं रखते हैं तो आप Tanaji को शायद ही जानते हो, लेकिन veer shivaji को पूरा देश जानता है। veer shivaji के विशाल साम्राज्य का निर्माण करने में कई सारे लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका थी और उसमें से प्रमुख थे Tanaji.
मैं Tanaji Malusare, जय भवानी।
दोस्तों, Tanaji का पूरा नाम तानाजी राव मालूसरे था। Tanaji का जन्म 17वीं शताब्दी में महाराष्ट्र के कोंकण प्रांत के उमरथे में हुआ था। Tanaji और शिवाजी बचपन से ही मित्र थे। वे बचपन में खेले कूदे, युद्ध अभ्यास किया और बड़े हुए। साथ ही शिवाजी के प्रत्येक युद्ध में Tanaji उनके साथ होते थे और शिवाजी के साम्राज्य के Tanaji सूबेदार भी थे। Tanaji के जीवन का बस एक ही लक्ष्य था, वो था राष्ट्र की सेवा करना। एक बार की बात है जब माता जीजाबाई कोंडाना के किले की ओर देखकर काफ़ी ज़्यादा निराश और हताश थी, तब शिवाजी ने ये बात देखी और उनके पास जाकर बात की। माता जीजाबाई ने शिवाजी से कहा कि शिवा, जब भी मैं किले की ओर देखती हूँ और मुझे मुगलों का परचम दिखाई देता है तो काफ़ी ज़्यादा निराशा और हताशा होती है और ये चीज़ मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। उसके बाद क्या था, शिवाजी के लिए माँ की कही हुई हर बात पत्थर की लकीर होती थी। उन्होंने तुरंत ही एक सभा बुलवाई। सभा में सभी लोग शामिल हुए और सभी लोगों के सामने उन्होंने प्रस्ताव रखा कि हम कोंडाना के किले को आज़ाद कराएंगे, इसका नेतृत्व कौन करना चाहेगा। लेकिन कोई भी सामने नहीं आया और जो व्यक्ति सामने आया वो थे Tanaji. अब Tanaji कोंडाना के किले पर चढ़ाई करने के लिए तैयार थे, लेकिन जब उन्हें चढ़ाई करनी थी तब उनके घर में एक महत्वपूर्ण कार्य हो रहा था। वो महत्वपूर्ण कार्य था उनके पुत्र रायबा का विवाह। लेकिन वो अपने पुत्र के विवाह में शामिल नहीं हो सकते थे, क्योंकि उनके लिए अपने पुत्र से ज़्यादा महत्वपूर्ण था अपना देश, अपना कर्तव्य, और वो अपने पुत्र के विवाह को छोड़कर चले गए चढ़ाई के लिए। Tanaji की सेना में इस वक्त मात्र 342 सैनिक थे, जिनके साथ उन्होंने कोंडाना के किले पर हमला बोल दिया। इधर उदयभान राठौर, जो कि उस किले का किलेदार था, उसके पास 5000 मुगलों की सेना थी, जिसके साथ उसने Tanaji के साथ युद्ध लड़ा। युद्ध काफ़ी भीषण हुआ और काफ़ी वक्त तक चलता रहा। इस युद्ध में अंततः Tanaji के 342 सैनिक उन 5000 मुगलों सैनिक पर भारी पड़े और Tanaji ने अंततः किले पर अधिकार कर लिया। मगर दुख की बात तो ये है कि इस युद्ध में Tanaji अत्यधिक घायल हो गए और अत्यधिक खून के बहाव की वजह से Tanaji को वीरगति प्राप्त हुई। जब ये बात शिवाजी को पता चली तो शिवाजी बेहद दुखी हुए और उनके मुंह से सिर्फ इतने शब्द बाहर निकल पाए, गड आला पण सिंह गेला, यानी किला तो हमने जीत लिया मगर हमने हमारा बहादुर शेर जवान खो दिया। बाद में Tanaji की स्मृति में कोंडाना किले का नाम बदलकर सिंहगढ़ और साथ ही पुणे के वाकड़ेवाड़ी का नाम बदलकर नरवीर तानाजी वाड़ी रख दिया गया। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि आपके कमेंट, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है इसी तरह के नए नए वीडियोस बनाने का।